बंपर कमाई के बाद भी संजु सल्मान की बजरंगी भायजान सहित छे फिल्मों से पीछे बाहु बली टू के आसपास भी नहीं रन्बिर कपूर की फिल्म संजु सोला दिनों में बॉक्स ओफिस पर कम से कम 307 करोड का बिजनेस कर चुकी है ये 2018 की सबसे जादा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है रिलीज के बाद ही इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड बनाए हाला कि अभी भी ये आमिर खान और सल्मान खान की फिल्मों सहित पाच फिल्मों से पीछे है इसमें प्रभास की बाहु बली टू भी शामिल है हम आपको बता दे बाहु बली टू के आसपास कोई भी फिल्म नहीं है संजु 29 जून को रिलीज हुई थी 300 करोड रुपे के कलब में शामिल हो चुकी राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में बनी संजु अभी इन पाच फिल्मों से पीछे है लिस्ट में राजकुमार हिरानी की पीके भी शामिल है वही हम आपको बता दे संजु को इस साल की सबसे बड़ी ओपनिंग मिली थी फिल्म ने तीन दिन के अंदर कम से कम 100 करोड रुपे का आकड़ा पार कर लिया था यही वज़ा रही कि इसकी रफ्तार से सल्मान खान और रनबिर सिंग की सूपर इट फिल्मों को भी पीछे छोड़ दिया हम आपको बता दे संजु बॉलिवूट एक्टर संजेदत की बायोपिक है जिसमें उनके किरदार को रनबिर कपूर ने प्ले किया है फिल्म में सुनेलदत का रोल परेशरावल ने निभाया है और पत्नी मानेदा का रोल दिया मिर्जा ने प्ले किया है इसके साथ ही साथ अनुशका शर्मा मनिशा कोईराला ने भी हमकिलदार निभाये है